ज्योतिष की दुनिया में आपका स्वागत है। यदि आप ज्योतिष सीखना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यदि आप चाहते हैं कि वीडियो अपलोड होते ही आपको सूचना मिल जाए तो अलार्म बटन को ऑन करें और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना न भूलें।
नमस्कार, मैं Alok Tiwari आपका अपने इस चैनल पर स्वागत करता हूं। आदरणीय महानुभावों, जैसा कि आपको ज्ञात है कि मेरे इस चैनल के माध्यम से ज्योतिष सीखने की संपूर्ण विषय वस्तु आपके सामने प्रस्तुत की जा रही है और मैं आशा करता हूं कि आप लोग मेरे इस चैनल के माध्यम से ज्योतिष सीख रहे होंगे। और इस समय ज्योतिष सीखने की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए हमारे इस चैनल पर सभी बारह लग्नों के योग कारक व मारक ग्रहों के निर्धारण के संबंध में संपूर्ण जानकारी प्रस्तुत की जा रही है कि कौन से लग्न में कौन से ग्रह योग कारक होते हैं अर्थात शुभ परिणाम देने वाले होते हैं, और कौन से लग्न में कौन से ग्रह अशुभ परिणाम देने वाले होते हैं अर्थात मारक होते हैं। इसी के विषय में संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से प्रस्तुत की जा रही है। तो आज हम इस श्रृंखला को आगे बढ़ाते बढ़ाते कन्या लग्न तक पहुंच चुके हैं और आज हम कन्या लग्न में योग कारक व मारक ग्रहों के निर्धारण के संबंध में संपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे। और इस अध्ययन को आगे बढ़ाने के लिए हमें तीन सारणियों की आवश्यकता होगी। तो वे कौन-कौन सी सारणियां होंगी, आइए सबसे पहले हम उन तीन सारणियों को देख लेते हैं। प्रस्तुत है पहली सारणी, जिसमें सभी बारह राशियों के नाम एवं इन राशियों के स्वामी ग्रहों के नाम लिखे हुए हैं। यह है दूसरी सारणी और इस सारणी में सभी नौ ग्रहों की मित्रता एवं शत्रुता को दर्शाया गया है। इसके संबंध में विस्तृत जानकारी का वीडियो भी मेरे इस चैनल पर उपलब्ध है और उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, जहां से जा करके आप इसके बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। यह है तीसरी सारणी और यह कोई सारणी नहीं अपितु एक लग्न कुंडली चार्ट है, जिसे जन्म कुंडली चार्ट भी कहा जाता है। और इन्हीं तीन सारणियों के माध्यम से हम आज के विषय का अध्ययन करेंगे। और इन तीन सारणियों के अलावा हमें एक और ऐसी सारणी की आवश्यकता होगी जिसमें कि हम कन्या लग्न में योग कारक और मारक ग्रहों को अलग-अलग करने के बाद योग कारक को यहाँ और मारक को यहाँ लिखेंगे। तो आइए अब इस अध्ययन को हम आगे बढ़ाते हैं। इस अध्ययन को आगे बढ़ाने के लिए हम सबसे पहले चलेंगे इस सारणी की ओर, जो कि एक लग्न कुंडली चार्ट है। इस लग्न कुंडली चार्ट के पहले भाव में अर्थात लग्न भाव पर लिखा हुआ है छह, छह अर्थात कन्या। और आज हम कन्या लग्न कुंडली पर ही योग कारक व मारक ग्रहों का निर्धारण करेंगे, क्योंकि यह लग्न कुंडली छह नंबर से प्रारंभ होता है, अर्थात यह लग्न कुंडली कन्या लग्न की कुंडली है। तो सबसे पहले हम प्रारंभ करेंगे पहले भाव से, लग्न भाव से। लग्न भाव पर लिखा हुआ है छह, छह अर्थात कन्या, कन्या के स्वामी होते हैं बुध। और जैसा कि आपको ज्ञात है कि बुध की स्वामित्व में दो राशियां होती हैं, एक तो यहां पर आप देख रहे हैं कन्या और दूसरा आप खोजिए, जी हां, मिथुन अर्थात तीसरी राशि।
तीन नंबर और छह नंबर दोनों के स्वामी बुधदेव हैं। तो आप देखिए छह नंबर यहां पर, तीन नंबर यहां पर, दोनों केंद्र का भाव मिला हुआ है। और सबसे बड़ी बात कि बुध देव इस लग्न कुंडली के लग्नेश हैं और लग्नेश कभी भी अशुभ परिणाम नहीं देते हैं, सदैव शुभ परिणाम देते हैं। इसलिए बुध देव को हम यहां पर इस लग्न कुंडली के लिए योग कारक की श्रेणी पर रखते हुए यहां पर लिखेंगे। इसके पश्चात चलते हैं हम दूसरे भाव की ओर। दूसरे भाव पर लिखा हुआ है सात। सात अर्थात तुला। तुला के स्वामी होते हैं शुक्रदेव और शुक्रदेव के स्वामित्व में भी दो राशियां हैं, एक यहां पर एक यहां पर, तुला और वृष। सात नंबर और दो नंबर, सात नंबर यहां पर, दो नंबर यहां पर। दूसरे भाव में सात नंबर लिखा हुआ है, नौवें भाव पर दो नंबर लिखा हुआ है, अर्थात शुक्र की एक राशि यहां है, एक राशि यहां है। तो आप देख रहे हैं यह त्रिकोण का भाव है, अर्थात बहुत ही शुभ भाव है और यह समभाव है। तो यहां पर त्रिकोण का भाव अधिक प्रभाव रखेगा, इसलिए शुक्रदेव यहां पर योग कारक की भूमिका में होंगे। और दूसरी तरफ आप देखें तो शुक्रदेव लग्नेश बुध के परम मित्र हैं, इसलिए यहां पर अष्टम द्वादश सिद्धांत भी लागू नहीं होगा। इस तरह से आप देखें तो दोनों ही नियमों के आधार पर शुक्रदेव कन्या लग्न की कुंडली पर योग कारक होंगे और शुक्रदेव को हम यहां पर लिखेंगे। इसके पश्चात हम चलते हैं तृतीय भाव की ओर। तृतीय भाव पर लिखा हुआ है आठ नंबर। आठ अर्थात वृश्चिक। वृश्चिक के स्वामी होते हैं मंगल देव और मंगल देव के स्वामित्व में भी दो राशियां हैं, एक आप यहां पर देख रहे हैं वृश्चिक और दूसरा यहां पर है मेष। आठ नंबर और एक नंबर, आठ नंबर तीसरे भाव पर, एक नंबर आठवें भाव पर, अर्थात यह त्रिक भाव है, बहुत ही खराब भाव है। और यह भी तीसरा भाव है जो कि समभाव माना जाता है, लेकिन अधिक भाग दौड़ का भाव है, वह भी बहुत अच्छा भाव नहीं है। इस तरह से आप देखें तो दोनों भाव बहुत अच्छे नहीं हैं। इस तरह से मंगल देव को हम कन्या लग्न की कुंडली पर मारक की श्रेणी पर रखेंगे और मंगल देव को हम यहां पर लिखेंगे। इसके पश्चात हम चलते हैं चतुर्थ भाव की ओर। चतुर्थ भाव पर लिखा हुआ है नौ। नौ अर्थात धनु। धनु के स्वामी होते हैं बृहस्पति देव। बृहस्पति देव के स्वामित्व में भी दो राशियां हैं, एक देखिए यहां पर, एक देखिए यहां पर, एक है धनु, एक है मीन। नौ नंबर और बारह नंबर, आप यहां पर देखें तो नौ नंबर यहां, बारह नंबर यहां, दोनों ही केंद्र के भाव हैं। इसलिए बृहस्पति भी इस लग्न कुंडली में, कन्या लग्न कुंडली में योग कारक की भूमिका पर होंगे और बृहस्पति को हम यहां पर लिखेंगे।
अब हम चलते हैं पंचम भाव की ओर। पंचम भाव पर लिखा हुआ है दस, दस अर्थात मकर। मकर के स्वामी होते हैं शनि महाराज और शनि महाराज के स्वामित्व में भी दो राशियां हैं, एक यहां पर एक यहां पर, मकर और कुंभ, दस और ग्यारह। दस यहां पर है, ग्यारह यहां पर है। आप देखें तो एक है त्रिकोण का भाव, जो पंचम भाव है वो त्रिकोण का भाव है जो कि बहुत ही शुभ भाव माना जाता है, और दूसरा है षष्ठम भाव जो कि त्रिक भाव है, बहुत ही खराब भाव माना जाता है। लेकिन यदि तुलनात्मक दृष्टिकोण से देखें तो त्रिक भाव के ऊपर त्रिकोण का भाव अधिक प्रभाव रखता है। इस तरह से यहां का प्रभाव अधिक होगा, यहां का प्रभाव कम होगा। और शनि महाराज यहां पर इस लग्न कुंडली में, कन्या लग्न कुंडली में योग कारक की श्रेणी पर होंगे और शनि महाराज को हम यहां पर लिखेंगे। इसके पश्चात हम चलते हैं षष्ठम भाव की ओर। षष्ठम भाव पर लिखा हुआ है ग्यारह ग्यारह अर्थात कुंभ, कुंभ के स्वामी होते हैं शनि और शनि महाराज का हम अध्ययन अभी अभी कर चुके हैं और शनि महाराज इस लग्न कुंडली में योग कारक हैं। इसके पश्चात हम चलते हैं सप्तम भाव की ओर। सप्तम भाव पर लिखा हुआ है बारह, बारह अर्थात मीन, मीन के स्वामी होते हैं बृहस्पति और बृहस्पति का अध्ययन हम यहाँ के साथ कर चुके हैं चतुर्थ भाव के साथ नौ और बारह, नौ और बारह बृहस्पति और बृहस्पति, इस तरह से बृहस्पति देव यहाँ पर योग कारक हैं। इसके पश्चात हम चलते हैं अष्टम भाव की ओर। अष्टम भाव पर लिखा हुआ है एक, एक अर्थात मेष राशि, मेष राशि के स्वामी होते हैं मंगलदेव और मंगलदेव का अध्ययन हम यहाँ आठ नंबर के साथ कर चुके हैं और मंगलदेव इस लग्न कुंडली के लिए मारक हैं। इसके पश्चात हम चलते हैं नवम भाव की ओर। नवम भाव पर लिखा हुआ है दो नंबर, दो नंबर अर्थात वृष राशि, वृष राशि के स्वामी होते हैं शुक्रदेव और शुक्रदेव के स्वामित्व में भी दो राशियां हैं, एक यहां पर देखिए सात नंबर और दो नंबर। हम सात नंबर के साथ द्वितीय भाव के साथ नवम भाव का अर्थात दो नंबर की राशि वृष राशि के स्वामी शुक्रदेव का अध्ययन कर चुके हैं और शुक्रदेव इस लग्न कुंडली के लिए योग कारक हैं, इसलिए शुक्रदेव को यहां पर रखा गया है। इसके पश्चात हम चलते हैं दशम भाव की ओर। दशम भाव पर लिखा हुआ है तीन, तीन अर्थात मिथुन राशि, मिथुन राशि के स्वामी होते हैं बुधदेव और बुधदेव इस लग्न कुंडली के लिए लग्नेश हैं और लग्नेश होने के कारण इस लग्न कुंडली के लिए योग कारक हैं, इसलिए हम बुधदेव को यहां पर रखे हैं। इसके पश्चात हम चलते हैं एकादश भाव की ओर। एकादश भाव पर लिखा हुआ है चार, चार अर्थात कर्क राशि, कर्क राशि के स्वामी होते हैं चंद्रदेव। अब यहां पर हम आपको बता दें कि एकादश भाव के स्वामी चंद्रदेव हैं, लग्नेश बुध हैं। लग्नेश बुध और एकादशेश चंद्र की घोर शत्रुता है, एक दूसरे के परम शत्रु हैं। यदि एकादश भाव में एकल ग्रह स्वामी वाली राशि हो, एकल ग्रह स्वामी वाली राशि अर्थात कोई ऐसा ग्रह जिसके स्वामित्व में सिर्फ एक ही राशि हो, तो आप यहां पर देखिए चंद्रमा के स्वामित्व में सिर्फ अकेली राशि कर्क है और कर्क यहां पर है। इसलिए यह कहा जा रहा है कि यदि एकादश भाव में कोई एकल ग्रह स्वामी वाली राशि हो और राशि स्वामी की, अर्थात यहां जो राशि है, यहां पर आप देखें तो कर्क, और कर्क के स्वामी चंद्रमा हुए, तो इस राशि के स्वामी की लग्नेश से शत्रुता हो तो आप यहां पर देख रहे हैं कि चंद्रमा यहां पर हैं और बुध यहां पर हैं और दोनों की आपस में शत्रुता है। तो इस तरह से आप देखें तो दोनों एक दूसरे के घोर शत्रु हैं और ऐसी स्थिति में यहां पर स्थित चंद्रदेव इस लग्न कुंडली के लिए मारक की भूमिका में होंगे, इसलिए हम चंद्रदेव को यहां पर लिखेंगे। अब हम चलते हैं अंतिम और द्वादश भाव की ओर, जहां पर लिखा हुआ है पांच नंबर, और पांच नंबर के स्वामी होते हैं सूर्यदेव, क्योंकि पांच नंबर की राशि होती है सिंह राशि, सिंह राशि के स्वामी होते हैं सूर्यदेव। चूंकि यहां पर सूर्यदेव को बहुत ही खराब भाव मिला है, व्यय भाव मिला है, त्रिक भाव मिला है, जो कि बहुत ही खराब भाव माना जाता है, और खराब भाव के स्वामी होने के कारण सूर्यदेव कन्या लग्न कुंडली में मारक की भूमिका में होंगे और हम सूर्यदेव को यहां पर लिखेंगे। इस तरह से आप देख रहे हैं कि कन्या लग्न की कुंडली में योग कारक की श्रेणी पर बुधदेव, शुक्रदेव, बृहस्पति देव और शनिदेव हैं। इसी तरह से मारक ग्रह की श्रेणी में मंगलदेव, चंद्रदेव और सूर्यदेव हैं। इस तरह से इस वीडियो के माध्यम से आप इन सात ग्रहों के योग कारक व मारक की स्थिति को समझ चुके हैं। लेकिन अब बचते हैं दो ग्रह, राहु और केतु। तो राहु और केतु सभी लग्न कुंडलियों पर अपनी उपस्थिति के अनुसार पर योग कारक व मारक की भूमिका में होते हैं। यदि राहु और केतु मित्र राशि में, उच्च राशि में अथवा मूल त्रिकोण राशि में बैठ जाएं तो वे योग कारक की भूमिका में होते हैं, अर्थात वे शुभ परिणाम देते हैं। लेकिन इसके विपरीत यदि राहु और केतु शत्रु राशि, नीच राशि अथवा त्रिक भाव में अर्थात 6, 8 और 12 भाव में बैठ जाएं तो वे अशुभ परिणाम देते हैं, अर्थात वे मारक की भूमिका में होते हैं। मैं आशा करता हूं कि आज की यह वीडियो आपको पसंद आई होगी, यह वीडियो आपके लिए काम की होगी। यदि आप ज्योतिष सीख रहे होंगे तो आपको इससे कुछ न कुछ जानकारी अवश्य प्राप्त हुई होगी। और साथ ही आपसे एक अनुरोध है कि यदि आपकी जानकारी में कोई ऐसे सज्जन हों जो ज्योतिष में रुचि रखते हैं या ज्योतिष सीख रहे हैं तो उन तक यह वीडियो अवश्य पहुंचाइए। उनके फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर पर इसे शेयर कीजिए। और यदि आप मेरे इस चैनल के पुराने दर्शक हैं तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन आप यदि मेरे इस चैनल पर पहली बार आए हैं, नए मेहमान के रूप में आए हैं, पहली बार मेरे चैनल का वीडियो देख रहे हैं, तो आपसे एक अनुरोध है कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए वीडियो के नीचे में लाल रंग में सब्सक्राइब लिखा हुआ है, उसे टच कर दीजिए। उसके बाद घंटी महोदय दिखाई देंगे, उन्हें भी टच कर दीजिए, जिससे कि जब जब मेरे द्वारा वीडियो अपलोड किया जाएगा तो यूट्यूब महोदय सबसे पहले सूचना आपको ही देंगे। अब मुझे आज्ञा दीजिए, मिलते हैं अगले वीडियो पर तुला लग्न में योग कारक व मारक ग्रहों के निर्धारण के रूप में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय गुरुदेव।